Hi Gemini, my lovely Gemini, तो क्या है आपके लिए दिसंबर की एनर्जी, आपकी लव लाइफ को लेकर के क्या कुछ आपकी लव लाइफ में होने वाली है, कैसी एनर्जी रहेगी, कैसे आपके पार्टनर की एनर्जी रहेगी, सब जानेंगे। लेकिन रिक्वेस्ट है वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो पूरा देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आपके ऑर्कल से, आपके लिए ऑर्कल से आपके लिए क्या मैसेजेस आ रहे हैं। प्लीज़ डिवाइन गाइड कीजिएगा मिथुन राशि के लिए, प्लीज़ डिवाइन गाइड कीजिएगा मिथुन राशि के लिए, प्लीज़ डिवाइन गाइड कीजिएगा मिथुन राशि के लिए उनके पार्टनर की और उनको लेकर के क्या लव लाइफ की एनर्जी है। Please universe, please divine guide कीजिएगा। हार्मनी, ओके, यहाँ पे आपके जो पार्टनर हैं आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, आपको भी उनकी बहुत ज़्यादा याद आ रही हो होगी शायद, और आपके पार्टनर भी आपको मिस कर रहे हैं। आपकी जैसी एनर्जी आपकी उनको लेकर के है, जैसी फैंटेसी आपको लेकर के है, इस अगस्त में उनकी भी वैसी ही एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। साथ में यहाँ पे मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि शायद वो ना थोड़े से आपको लेकर के साई होंगे, शायद आप किसी चीज़ का कमिटमेंट का इंतज़ार कर रहे हो उनसे, लेकिन वो इस चीज़ में थोड़े से साइनेस के साथ में हैं, वो बात समझ नहीं पा रहे हैं कैसे करो। या तो आप बड़े चार्मिंग हो, बोल्ड हो, आपकी एनर्जी से मैच नहीं कर पा रहे, इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे उनका कॉन्फिडेंस भी थोड़ा सा मुझे दिखाई दे रहा है कम है। लेकिन यस, आप दोनों के बीच में एक बैलेंस है, एक ऐसी बॉन्डिंग है जो डिवाइन के द्वारा कनेक्शन है। नेक्स्ट है फॉरगिवनेस। तो यहाँ पे ऐसा कुछ हो सकता है जो डिवाइन कह रहे हैं कि आपको फॉरगिव कर देना चाहिए, एक दूसरे के साथ में कनेक्शन बढ़ाना चाहिए, कम्युनिकेट करना चाहिए, और जो भी आपकी मन की लव को लेकर के इच्छाएं हैं वो पूरी होंगी। लेकिन एक दूसरे को समझना होगा कि आप दोनों ही अलग अलग हो। आपकी डिवाइन में क्या होता है, जो अपोजिट साइड होते हैं ना मैग्नेट के, वही एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो सेम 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 ऐसे ही आप हो। आप दोनों की आदतें अलग अलग हो सकती हैं, आपकी लोगों की पसंद एक हो सकती है या अलग भी हो सकती हैं, लेकिन आप दोनों के बीच में एक जो चीज़ है वो है बॉन्डिंग। तो अगर कुछ आपके मन का नहीं है तो यहाँ पे फॉरगिव कीजिए, ठीक है। वो एक दूसरे के ऊपर थोपने की कोशिश मत कीजिए कि यस मुझे ऐसा ही चाहिए, ठीक है। आ, मैं यहाँ पर रिंग पहनना भूल गई हूँ अपनी, तो मैं रिंग पहन लेती हूँ पहले। तो चलिए देखते हैं और क्या एनर्जी है। एंजल्स आपको क्या गाइड करना चाहती हैं, एंजल आपको क्या गाइड करना चाहती आपकी लव लाइफ को लेकर के। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिएगा, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिएगा मिथुन राशि के लिए, प्लीज़ एंजल्स गाइड कीजिएगा।
Five of Raphael yes past का कुछ ऐसा है जो आपको कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आपको फॉरगिव कर देना है एक दूसरे को। आप दोनों मिले हो तो कोई ना कोई रीजन है जिसकी वजह से मिले हो, ठीक है? तो उस लाइफ पर्पस को ढूंढना है, उस अपनी सोल पर्पस को ढूंढना है कि आप क्यों एक दूसरे के साथ कनेक्ट हुए हो, ये बहुत ज़रूरी है। और अपनी कहते हैं अपने रिश्ते के मायने ढूँढने हैं कि यस मेरा रिश्ता आखिर क्या है, मुझे इस रिश्ते में क्या और एफर्ट्स लगाने चाहिए, ठीक है? एंड आपका अगला कार्ड है टेन ऑफ माइकल। तो यहाँ पे यस कोई ऐसा अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर ने आपके साथ धोखा किया है या आपकी खुद की एनर्जी ऐसी लग रही है कि आप कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग से गुजर रहे हो, तो उसको क्लोजर दो, उसको एंड करो और जो नई अपॉर्चुनिटी आपकी लाइफ में आ रही है, मीन्स आपकी लव लाइफ में आ रही है, उसको आ, उसको रिसीव करो, ठीक है। आप जो भी चीज़ें कर रहे हो ना, उसका आपके फ्यूचर में असर पड़ेगा, ठीक है। जो आप आज स्टेप लोगे उसी से आपका फ्यूचर बनेगा, तो ज़रूर ही ऐसे ही स्टेप लो जो आपके लिए फ़ायदेमंद हो। अगला है सेवन ऑफ माइकल। डेफिनेटली कुछ हो सकता है कि आपके बीच में थर्ड पार्टी इश्यू हुए हों, जिसकी वजह से आपके बीच में आर्गूमेंट्स हुए हों, लड़ाई झगड़े हुए हों, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा इसको फॉरगिवनेस, इसीलिए यहाँ पे फॉरगिवनेस का कार्ड आया है। फॉरगिवनेस करना है, एक नई शुरुआत करनी है, और अगर नहीं शुरुआत कर पा रहे हो तो क्लोजर दे दो, ठीक है। उसको क्लोजर कर दो कि मुझे अब तुम्हारे साथ रहना नहीं है। एक डिसीजन लो, एक क्लियरिटी लो, ठीक है। इसमें अटको नहीं, एक डिसीजन लो और काम में लग जाओ। अगर रहना है तो चीज़ों को सॉल्व करना है, बातचीत करनी है, फॉरगिव करना है। अगर नहीं करना चाहते हो तो लेट गो करो, मूव ऑन करो, ठीक है। बहुत ही क्लियर मैसेज यहाँ पे आता हुआ दिखाई दे रहा है। कुछ और एनर्जीज देख लेते हैं आपके लिए, मिथुन राशि के लिए। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिएगा, please universe, please universe guide कीजिएगा मिथुन राशि के लिए। और क्या एनर्जी है, और क्या एनर्जी है। फाइव ऑफ सोर्ड, यस, कुछ आप दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े हुए हैं और ये थर्ड पार्टी इश्यू हो सकती हैं, या आपकी ऐसी डिज़ायर जो आप जानते थे कि वो पूरी हो सकती थी लेकिन उस आपके पार्टनर ने जानबूझ के आपको कमिटमेंट नहीं दी है, ठीक है। तो ये आपकी एनर्जी हो सकती है कि आप कुछ तो कुछ ना कुछ आर्गूमेंट से गुजर रहे हो। And next card seven of cups, yes, आपके जो भी सपने थे इमोशनल ही, जो आप अपने आप को अकेला महसूस कर रहे थे, तो यहाँ पे आपको इमोशनली हील हीलिंग मिलेगी, ठीक है। आपके लव लाइफ में आपको हीलिंग मिलेगी। थोड़ा सा अपने डिजायर्स को, जो भी आपके सपने हैं, आपके यूनिक, आपके लव को लेकर के, उसके लिए मुझे यूनिकॉर्न का मैसेज महसूस हो रहा है। यूनिकॉर्न ऐसा लगता है कि आपको बोल रहे हैं कि अपनी बेसिक नीड्स को पहचानो, ज़रूर आपका वो सपना पूरा होगा, ठीक है। आपको इमोशनली हील मिलेगी और मैं आपको दूंगा, ठीक है। यहाँ पे यूनिकॉर्न का ये मैसेज दिखाई दे रहा है।
The fool, new journey, yes, जैसे कि मैंने पहले ही मैसेज किया है, अटको नहीं, मूव ऑन करना है तो मूव ऑन हो जाओ, ठीक है। आ, अगर फॉरगिव नहीं कर सकते हो, रिश्ते की नई शुरुआत नहीं कर सकते हो तो लेट गो करो पुरानी चीज़ें, नई शुरुआत करो। ये दो टू टाइप्स के मैसेज यहाँ पे आए हैं, ठीक है। मुझे एक लग रहा है कि सिंगल हैं और अपनी लाइफ, लव लाइफ को अट्रैक्ट कर रहे हैं, तो उनकी लाइफ में यहाँ पे एक न्यू बिगनिंग आ रही है। और जो एक हेल्दी एनर्जी में है उनको यहाँ पे है कि उनका बॉन्डिंग काफ़ी अच्छा है, लेकिन कुछ ना कुछ उन दोनों के बीच में कम्युनिकेशन गैप चल रहा है। तीसरा, जो थर्ड पार्टी इश्यू से गुजर रहे हैं, डिसेप्शन की एनर्जी से गुजर रहे हैं, बिट्रेयल की एनर्जी से गुजर रहे हैं और वो चीज़ों को लेट गो भी नहीं कर पा रहे हैं, उनके लिए भी मैसेज है कि मूव ऑन करो, नई शुरुआत करो। आपने यहाँ पे ऐसा लगा है खुद भी बंधे हुए हो और अपने पार्टनर को भी बांधे हो, उसको कहीं ना कहीं फ्री करो, ठीक है। नेक्स्ट कार्ड आपके लिए है द मैजिशियन। तो यहाँ पे आपकी लव लाइफ में मैजिक क्रिएट हो रहा है, आप अपने ऐसे पार्टनर की तरफ जा रहे हो जिसके साथ में आपका रियल कनेक्शन है, ठीक है। और ये भी एक ना रीन्यूअल एनर्जी है, मतलब मीन्स नई एनर्जी है, एक न्यू बिगनिंग की एनर्जी है। तो यहाँ पे आपके साथ मैजिक क्रिएट होगा। अगर आप प्रपोजल का इंतजार कर रहे हो अपने पार्टनर के साथ में, और जैसा कि मैंने कहा कि आपका पार्टनर जो हेल्दी रिलेशनशिप में है लेकिन साइनेस है, प्यार तो करते हैं आपसे, बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, आपकी फीलिंग उनकी फीलिंग सेम है, लेकिन वो थोड़ा सा साई हैं और यहाँ पे आपको वो बताना नहीं चाह रहे हैं अपनी फीलिंग्स को। तो यहाँ पे आपको उनकी ट्रू फीलिंग भी पता चलते हुए दिखाई दे रही है दिसंबर के महीने में। और देख लेते हैं, और देख लेते हैं क्या है आपकी energy. Two of sword, yes, यहाँ कहीं ना कहीं आपको क्लैरिटी लेनी पड़ेगी। यहाँ भी आप देखोगे कि आप उनको ना तो कह रहे हो लेकिन कहीं ना कहीं कंफ्यूज हो, खुद भी हैंग हो और उसको भी हैंग करके रखे हो। कहीं ना कहीं आपको क्लैरिटी लानी है, आ, इस चीज़ को कंट्रोल करना है, ठीक है, अपने इमोशंस को कंट्रोल करना होगा। कुछ और देख लेते हैं, थ्री ऑफ पेंटिकल्स। तो यहाँ पे आ, मुझे दिखाई दे रहा है कि आपने अपने पार्टनर के साथ बहुत ही डेडिकेशन के साथ में ये लव लाइफ को क्रिएट किया था, बहुत ही आपने एफर्ट्स भी लगाए, आप अपने पार्टनर से बहुत प्यार करते थे, बहुत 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 प्यार करते थे, लेकिन आपके पार्टनर ने उतनी ज़्यादा आपकी वैल्यू नहीं की और कहीं ना कहीं आपको धोखा दिया है, ठीक है, या आपको कमिटमेंट नहीं दे रहे हैं या थर्ड पार्टी के साथ में डील कर रहे हैं और आपसे भी वो शायद छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है थोड़ा सा पेशेंस रखने की ज़रूरत है, ठीक है, थोड़ा सा पेशेंस रखने की यहाँ पे ज़रूरत दिखाई दे रही है। कुछ और, कुछ और कार्ड्स की एनर्जी प्लीज़ डिवाइन गाइड कीजिए। Ace of sword, yes, clarity आपको लेनी पड़ेगी, थिंकिंग कीजिए कैसे इस चैलेंजेस का सामना करना है, ठीक है। अगर नहीं कर सकते हैं तो लेट गो कीजिए, सीधा सीधा मैं कहूँगी लेट गो कीजिए, ठीक है, मूव ऑन कीजिए और नई शुरुआत कीजिए।
एस ऑफ वैंड्स, यस, बहुत क्लियर मैसेज है कुछ लोगों के लिए कि नई शुरुआत करनी है। कुछ लोगों की लव लाइफ में कोई एंट्री करने वाला है, बहुत जल्द ही उनकी लाइफ में कोई ना कोई एंट्री करने वाला है जो आपकी एनर्जी के मुताबिक होगा। कुछ ऐसी सोल को, ऐसी सोलमेट एनर्जी को आप मैनिफेस्ट कर रहे हो जो आपके सपनों की जैसी होगी, क्योंकि यहाँ पे सेवन ऑफ कप है जो आपके सपनों की जैसी होगी। नेक्स्ट कार्ड है आपका फोर ऑफ सोर्ड। कुछ चीज़ों में आपको बोला जा रहा है पॉज लीजिए, कुछ कुछ भी फैसला लेने से पहले बहुत ही सोच समझ के काम कीजिए। और कहीं ना कहीं ये भी बोल रहा है कि ओवरलोड मत लीजिए, जो इतना संभाल सकते हो बर्डन उतना ही लेकर के चलिए, बाकी मूव ऑन कीजिए, ठीक है। यहाँ पे कुछ ऐसी एनर्जी आपके लिए बनी हुई है। मैं एक क्लियर करना चाहूँगी कि क्या है। किंग ऑफ सोर्ड का कार्ड है, यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है कि आपका जो पार्टनर है, तो अपने पार्टनर को लेकर के बहुत ही ऑनेस्ट रहे हो, लॉयल रहे हो, लेकिन आपने शायद आपने लव लाइफ में बहुत सारे कंडीशंस लगाए थे या आपका पार्टनर बहुत सारी कंडीशन कंडीशंस लगा रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको कंप्रोमाइज़ करने के लिए भी मैसेज आ रहा है। कुछ एक मैं ओवरऑल एनर्जी लेना चाहती हूँ, पता नहीं क्यों मुझे एक और कार्ड लेने का मन हो रहा है। ओवरऑल और क्या एनर्जीज है, द इम्प्रेस की ओर एनर्जी जा रही है। तो द इम्प्रेस की ओर से एनर्जी मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपको थोड़ा सा लिसनिंग नेचर में आना चाहिए और जो भी लव लाइफ की प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट हो जाएंगी, ठीक है। थोड़ा सा पेशेंस लगेगा, थोड़ा सा फॉरगिवनेस लगेगा अगर आप इसी पार्टनर को मैनिफेस्ट कर रहे हो, ठीक है। ये कार्मिक आपका हो सकता है कि कुछ कार्मिक चैलेंजेस आप फेस कर रहे हो, लेकिन बहुत जल्दी आप दोनों के बीच में सारी मिसअंडरस्टैंडिंग खत्म हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे सेज दिखाई दे रही है, दुल्हन की सेज, तो यहाँ मैरिज पॉसिबिलिटी भी आपकी चांसेस बने हुए हैं, ठीक है। यह है मिथुन राशि, ये तो आपके लिए रीडिंग थी। अगर रीडिंग पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। बाय।